प्रणाम। चैतन्य चैतन्य चैतन्य। कहान राज को कर नमन, करू महान यह काज। आप्त ज्ञान की प्राप्ति हेत, मंगलमय सुख साज। कहान राज दोऊ खड़े, काके लागू पाई। बलिहारी कहान आपने, राज दियो बताई। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी और परम कृपालु देव, पंचम काल में तीर्थंकर परमात्मा के वियोग में तीर्थंकर परमात्मा का अभाव का एहसास न होने देने वाले पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान क्या? पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी, जिन्हें हम गुरुदेव के नाम से जानते हैं, मगर गुरुदेव गुरु भी नहीं थे और देव भी नहीं थे, फिर भी वे गुरुदेव थे, क्योंकि पंचम काल में इस भूमि पर साक्षात परमात्मा का योग नहीं है और इस कलिकाल में भावलिंगी गुरु का योग अत्यंत दुर्लभ है। ऐसे इस विकट काल में देव और गुरु की कमी का एहसास न होने दिया और दृष्टि का विषयभूत त्रिकाली ध्रुव चैतन्य परमात्मा जिन्होंने हमें समझाया, ऐसे गुरुदेव का उपकार अहो अहो उपकार है, अनंत अनंत उपकार है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी न होते तो परम कृपालु देव श्रीमद राजचंद्र जी को समझना अत्यंत दुर्लभ हो जाता। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी का कोई ही प्रवचन ऐसा होगा जिस प्रवचन में उन्होंने परम कृपालु देव श्रीमद राजचंद्र जी को अत्यंत अहोभाव से याद न किया हो। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान क्या थी? लोग कहते हैं वे चांदी की थाली में भोजन करते थे। लोग ये कहते हैं कि वे विमान में यात्रा करते थे। लोग ये कहते हैं कि वे आलिशान मकानों में वास करते थे, मगर नहीं, मांस हड्डी खून चमड़ी ये गुरुदेव नहीं है। राख की दीवार को सफेद पर्दे से ढके वह गुरुदेव नहीं है। या फिर तथाकथित दीक्षा को ग्रहण करने वाले और त्याग करने वाले ये गुरुदेव नहीं है। ये गुरुदेव की पहचान ही नहीं है। गुरुदेव की वास्तविक पहचान क्या है? चैतन्य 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 की पुकार ये पूज्य गुरुदेव श्री की पहचान है।
यह पुकार ही गुरुदेव की पहचान है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी ने अपने जीवन में जो चैतन्य परमात्मा की और भगवान आत्मा की पुकार की, यही गुरुदेव की पहचान है। निमित्त से कार्य नहीं होता, कार्य उपादान की तत्समय की पर्याय की योग्यता से होता है। ये पुकार ही गुरुदेव की पहचान है। कार्य उपादान की योग्यता से होता है और कार्य का कथन निमित्त की मुख्यता से होता है। यह पुकार ही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। प्रत्येक द्रव्य का परिणमन स्वतंत्र होता है, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता नहीं है। ये पुकार ही पूज्य गुरुदेव की पहचान है। जैसे तीर्थंकर परमात्मा के चरण ज़मीन को स्पर्श नहीं करते, ऐसे ही हमारे चरण भी ज़मीन को स्पर्श नहीं करते, क्योंकि चरण के परमाणु और ज़मीन के परमाणु स्वतंत्र है। चरण के परमाणु का उत्पाद व्यय और द्रव्य और ज़मीन के परमाणु का उत्पाद व्यय और द्रव्य अपने अपने में होता है। प्रत्येक परमाणु स्वतंत्र है, ये स्वतंत्रता का उद्घोष यही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। निमित्त से कार्य नहीं होता, कार्य उपादान की योग्यता से होता है। चश्मे से दिखाई नहीं देता, ज्ञान की तत्समय की पर्याय की योग्यता से जानना होता है। लोग कहते थे कि सोनगढ़ की मोटर पेट्रोल से नहीं चलती है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी ये कहते थे कि सोनगढ़ की ही नहीं, सारे विश्व की कोई भी मोटर पेट्रोल से नहीं चलती। प्रत्येक परमाणु का स्वतंत्र स्वयं ऐसा परिणमन होता है, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता कैसे हो सकता है? ऐसी स्वतंत्रता की पुकार करने वाले पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी, जिन्होंने कहा कि कुम्हार से मटका नहीं बनता, जिन्होंने कहा सुनार से अंगूठी नहीं बनती, जिन्होंने कहा कि बाई रोटी नहीं बना सकती, निमित्त से कार्य नहीं हो सकता, निमित्त स्वयं ही कार्य रूप परिणमित नहीं होता, निमित्त से कार्य नहीं होता। ये पुकार पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। जब मिट्टी के पिंड में से घड़ा बनता है, तब कुम्हार ने घड़े को नहीं बनाया, क्योंकि कुम्हार स्वयं ही घड़े रूप परिणमित नहीं हुआ। मिट्टी स्वयं ही पिंड से घड़े रूप परिणमित हुई है, इसलिए मिट्टी स्वयं ही घड़े की पर्याय का करता है। और गहराई से देखे तो घड़े की पर्याय ही स्वयं ही अपनी उस पर्याय का करता है। कोई पराया उस पर्याय का कर्ता कैसे हो सकता है? ये पुकार ही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी जिन्होंने अपने जीवन में निश्चय और व्यवहार का समन्वय और निश्चय और व्यवहार का यथा योग्य स्वरूप समझाया। पूज्य गुरुदेव श्री ने यह कहा कि निश्चय के बिना व्यवहार हो ही नहीं सकता। जितने भी दया, दान, व्रत, तप, भक्ति, उपवास आदि जितने भी भाव है, वे भाव धर्म नहीं है, वे भाव धर्म नहीं है। साधक को अपनी भूमिका में ऐसे प्रकार के भाव आए बिना नहीं हो रहते, मगर ये भाव करने चाहिए, ये पुकार अज्ञानियों की पुकार है। करने चाहिए, क्योंकि करने चाहिए उसमें उपादेय बुद्धि की गंध आती है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी ने तो शुभ भाव को अधर्म कहा। ऐसा सत्य स्वरूप हमें जो समझाया, ऐसा सत्य स्वरूप समझाने वाले ये पूज्य गुरुदेव श्री, जो न अणुव्रती थे न महाव्रती थे। लोग कहते हैं कि पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी मुनि को नहीं मानते, मगर पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी मुनिराज को चलता फिरता मोक्ष मार्ग, मुनिराज को देह होने पर देहाती, देह होने पर भी अशरीरी सिद्ध परमात्मा मुनिराज के इतने गुणगान गाते। कौन कहता है पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी मुनिराज को नहीं मानते थे? वे तो मानते थे। नहीं मानते तो आचार्य कुंदकुंद देव के ग्रंथाधिराज समय सार पर भर सभा में 19 बार प्रवचन क्यों देते? कितने गुणगान गाए। ऐसे भावलिंगी मुनिराज के तो हम दासानुदास है। हम मुनिराज को मानते हैं, आचार्य कुंदकुंद देव को मानते हैं, आचार्य अमृतचंद्र देव को मानते हैं, आचार्य जयसेन देव को मानते हैं, आचार्य उमा स्वामी को मानते हैं, आचार्य समंतभद्र देव को मानते हैं। हम मुनिराज को मानते हैं, सिर्फ हम शिथिलाचारी को नहीं मानते। ये सत्य स्वरूप की उद्घोषणा करने वाले ये पूज्य गुरुदेव महापुरुष है। ये पंचम काल में वास्तव में देव और गुरु के अभाव में भी देव और गुरु की कमी का एहसास नहीं होने दिया। ये पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी जिन्होंने ये स्वरूप बताया कि प्रत्येक द्रव्य अपने अपने में वास करता है और प्रत्येक पर्याय अपने अपने में, प्रत्येक पर्याय क्रमबद्ध है।
एक समय की पर्याय में न तो इंद्र, न तो जिनेन्द्र कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकता। प्रत्येक पर्याय क्रमबद्ध है। ये क्रमबद्ध पर्याय पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। प्रत्येक पर्याय क्रमबद्ध है। प्रत्येक पर्याय क्रमबद्ध है, पर्याय का स्वीकार हो। क्योंकि एक समय की एक पर्याय का अस्वीकार करने से अनंत केवल ज्ञानियों का अनादर होता है। क्योंकि अनंत केवल ज्ञानियों के ज्ञान में ये पर्याय का सहज स्वीकार होता है, जिसका मैंने अस्वीकार किया। इसलिए क्रमबद्ध पर्याय की जो पुकार है और क्रमबद्ध पर्याय से न्यारा ये भगवान आत्मा, ऐसी जो पुकार है, ये पुकार ही गुरुदेव की पहचान है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान क्या? सभी प्रकार के भाव, दया, दान, व्रत, तप, भक्ति, उपवास के भाव, ये भाव स्वयं ही जड़ है, क्योंकि जड़ के लक्ष्य से होते हैं। पुद्गल के लक्ष्य से होने वाले भाव, वे भाव भी पुद्गल है। रागादि, वर्णादि भाव ये पुद्गल है। ये स्पष्ट स्वरूप की निरूपणा यही गुरुदेव की पहचान है। पाप को पाप तो कोई भी कहता है, पुण्य को भी पाप कहना और पुण्य को भी संसार में भटकाने वाला कहना, यही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी यदि ज्ञान और ज्ञेय का स्वरूप न समझाते तो हम पामर को कैसे पता चलता, हम कैसे जानते कि ज्ञान का स्वरूप ज्ञेय से कैसे अलग है और प्रत्येक समय की ज्ञान की पर्याय कितनी स्वतंत्र सहज है। दाने दाने पर लिखा है उसे खाने वाले का नाम, ऐसे ही प्रत्येक ज्ञेय पर लिखा है उसे जानने वाली ज्ञान की पर्याय का नाम। ये पुकार ही गुरुदेव की पहचान। अज्ञानी कहता है जिसका संयोग होता है उसका वियोग हुए बिना नहीं रहता, मगर पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी कहते हैं कि दो द्रव्यों के बीच में जब संयोग तुम कहते हो, उस समय भी दो द्रव्यों के बीच में अत्यंता भाव की वज्र की दीवार है। प्रत्येक द्रव्य अपने अपने में वास करता है। संयोग के काल में भी उपयोग में उपयोग की जागृति, यही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी में जो निर्भयता थी, ये निर्भयता की वजह से ही वे न अणुव्रती थे न महाव्रती थे, फिर भी गुरुदेव थे। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी के भीतर में वो जो निर्भयता थी, सत्य का निरूपणा, सत्य की समझ, ये पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान क्या? किसी भी व्यक्ति से प्रभावित न होना, फिर वह व्यक्ति कोई भी हो। सारे देश को मैं चलाता हूं, ऐसा देश को चलाने का कर्तृत्व मानने वाले महात्मा गांधी जी को, गांधी जी को भी जिन्होंने मूढ़ कह दिया, निर्भय होकर के, क्योंकि जो पराये का कर्ता स्वयं को माने वह मूढ़ है। गांधी जी स्वयं ये कहते थे, कोई थे संत जो मुझे मूढ़ कहते थे, क्योंकि उनके भीतर में निर्भयता थी। किसी के प्राण को पीड़ा पहुंचाने का भाव नहीं था, मगर भीतर में यह निर्भयता थी कि सत्य की निरूपणा हो। सभी लोग यदि डर करके असत्य की निरूपणा करेंगे और सत्य से मुंह मोड़ लेंगे तो इस सत्य की पुकार फिर कौन करेगा? भव्य जीव चैतन्य स्वरूप को फिर कैसे पहचानेंगे? भावनगर के राजा जिनको गांधी जी बड़े भिखारी कहते, छोटा भिखारी तो कर इकट्ठा करता है सेठ के पास से, थोड़ा कर, थोड़ी भीख, मगर ये बड़े भिखारी जो सारे राज्य में सभी से कर इकट्ठा करते हैं, ये बड़े भिखारी है। जो भी पर द्रव्य से सुख की भीख मांगता है वह सब भिखारी है। फिर वह राजा भी क्यों ना हो, फिर वह महाराजा भी क्यों ना हो, उनके भीतर में जो निर्भीकता, वह निर्भीकता ही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। करोड़ों भवों में की गई तपश्चर्या, जो अज्ञान भाव से अनंत बार की, अज्ञान भाव से, मिथ्यात्व भाव से करोड़ों भवों में की गई तपश्चर्या से जैसा पुण्य बंधता है, उससे भी उत्कृष्ट पुण्य एक समय के चैतन्य तत्व विचार से बंधता है। सिर्फ चैतन्य तत्व विचार से बनता है, अनुभूति से नहीं। अनुभूति से तो वह बंधा हुआ पुण्य भी जड़ जाता है, खिर जाता है, उसकी भी निर्जरा हो जाती है। ये पुकार ही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। जिस शुभ राग से तीर्थंकर प्रकृति का बंध होता है, वह शुभ राग भी अधर्म है, वह शुभ राग भी परिभ्रमण का कारण है, वह शुभ राग भी स्वयं जड़ है, वह राग भी आग है, वह राग भी नाग है, काला नाग है, वह राग भी चैतन्य अमृत से विपरीत होने से जहर है। यह पुकार पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी के भीतर में जो करुणा थी, उनके भीतर की करुणा अपरंपार थी। अपने जीवन में हजारों घंटे तक भर सभा में चैतन्य की पुकार, यही उनकी पहचान थी। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान।
आचार्य कुंद कुंद देव के ग्रंथाधिराज समयसार पर भर सभा में आद्योपांत 19 बार प्रवचन देना और इतनी गहराई से सत्य का स्वरूप समझाना 45 45 वर्षों तक चैतन्य की पुकार, भगवान आत्मा भगवान आत्मा, ये पुकार ही गुरुदेव की पहचान थी। 60 मिनट के एक प्रवचन में कभी कभी अड़सठ बार कभी कभी अठहत्तर बार भगवान आत्मा भगवान आत्मा शब्द का प्रयोग होता हो। भगवान आत्मा भगवान आत्मा ऐसी पुकार होती हो, ये पुकार ही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। आत्मा का स्वभाव समझने का है, समझाने का नहीं। फिर भी अत्यंत करुणा से वे हमें समझाते रहे। यदि किसी को समझ में न आए तो भी वे समझाते रहे अत्यंत करुणा से। समझाणु काई समझाणु काई, समझ में आया, समझ में आया, यही गुरुदेव की पहचान। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान क्या? न वे अणुव्रती थे, न वे महाव्रती थे, मगर निर्भय थे, निशंक थे, स्वरूप में मस्त थे, चैतन्य की मस्ती में मस्त थे। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी मांस नहीं है, खून नहीं है, हड्डी नहीं है, चमड़ी नहीं है, ये चैतन्य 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 की पुकार, यही गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी ने भगवान आत्मा का स्वरूप स्वयं ने ऐसे समझा और हमें भी समझाया। प्रत्येक द्रव्य की स्वतंत्रता का उद्घोष किया। ये गुरुदेव हमारे लिए पंचम काल में साक्षात तीर्थंकर परमात्मा की दिव्य ध्वनि लेकर आए। ये पूज्य गुरुदेव श्री को जो न समझ सके उनके प्रति भी अत्यंत करुणा और अत्यंत खेद। मगर पूज्य गुरुदेव श्री को निंदा करने वाले, पूज्य गुरुदेव श्री के प्रति कठोर शब्द बोलने वाले, उनके लिए भी गुरुदेव यही कहते थे, वे भी भगवान आत्मा हैं, वे भी भगवान आत्मा है। उन्हें पता नहीं है कि वे भगवान आत्मा है। यदि वे समझ लेते कि मैं भगवान आत्मा हूं तो ये निंदा न करते। पापी को भी परमात्मा दृष्टि से देखना। इसलिए तो गुरुदेव की क्षमापना निराली थी। यदि मैंने किसी को पर्याय दृष्टि से देखा हो तो मुझे क्षमा करना। ये वचन ही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है।
पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी के पास लोग जाते, जादुई लकड़ी की अफवाह फैलाकर कि उनके पास कोई जादू है, कोई चमत्कार है। लोग पूछते आपके पास कोई चमत्कार है? वे कहते हाँ हमारे पास में चमत्कार है, एक ही चमत्कार है, चैतन्य का चमत्कार। ये चैतन्य का चमत्कार, ये चैतन्य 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 की पुकार, यही पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान है। जिनवाणी माता के प्रति इतना अहोभाव कि भर सभा में हजारों घंटे तक प्रवचन दिए, कागजों पर शास्त्र छपवाए, यहां तक कि पत्थरों पर टंकोत्कीर्ण कराए, पांच परमागम को पत्थर पर टंकोत्कीर्ण कराए और ये कहा, सुवर्ण के पान पर रत्नों के अक्षरों से भी आचार्य देवों के जिन वचनों का मूल्यांकन न हो सके, ऐसे आचार्य देव, ऐसे मुनिराज के तलवे चाटे तो भी कम है। कौन कहता है गुरुदेव मुनि को नहीं मानते थे? भावलिंगी संत को मानते थे। शिथिलाचारी के प्रति करुणा से भरकर उन्हें परमात्मा दृष्टि से देखते थे। ये पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी की पहचान। पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी जैसे महापुरुष इस पंचम काल में अब हमें कौन मिलेंगे जो चैतन्य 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 की पुकार करे। मगर गुरुदेव ये कहते हैं कि कोई गुरु और कोई देव तुझे न मिले तो भी जागृति रहे कि तू ही तीन लोक का नाथ परमात्मा है, तू ही देवाधिपति देव, न्यायक देव है। ऐसे साक्षात चमत्कार स्वरूप चैतन्य की पहचान जिन्होंने हमें कराई, उनकी चैतन्य की चैतन्य की चैतन्य की पुकार ही उनकी पहचान है। यही पहचान है और जो उनकी पहचान है वही मेरी पहचान है, वही तुम्हारी पहचान है। चैतन्य चैतन्य चैतन्य।